Welcome back everyone, स्वागत है आपका एक नई वीडियो में। उम्मीद करते हैं आप बहुत बढ़िया होंगे। makeup किसी magic से कम नहीं होता, वो किसी भी लुक को ट्रांसफॉर्म करने का दम रखता है। एकदम आपकी लुक इतनी ट्रांसफॉर्म कर देता है कि कई बार आप खुद को ही नहीं पहचान पाते अगर makeup ढंग से हुआ हो। बट अगर makeup ढंग से नहीं किया गया हो तो वो आपकी लुक बिल्कुल ख़राब भी कर सकता है। हम आज बात करने वाले हैं cakey makeup के बारे में। ये एक बहुत कॉमन कंसर्न है, जो लोग भी खुद makeup करते हैं उनको एक कॉमन प्रॉब्लम आती है कि हमारा makeup बहुत जल्दी cakey हो जाता है। हम सारे स्टेप्स भी फॉलो कर रहे हैं, सारी बढ़िया प्रोडक्ट्स यूज़ कर रहे हैं, सब ब्रांडेड यूज़ कर रहे हैं, फिर हमारा makeup क्यों cakey होता है, वही हम आज डिस्कस करने वाले हैं। जो एक सही makeup होता है ना, एक जो बढ़िया makeup होता है, उसका फाउंडेशन जो लाई करता है ना, बेसिकली जो बेस लाई कर रहता है वो आपके स्टेप वन में होता है, जो आपका फाउंडेशन होता है। अगर आपने बेस सही नहीं बनाया ना तो आगे की लेयरिंग जितनी मर्जी बढ़िया हो ले वो सही नहीं हो सकता, because अगर फाउंडेशन में ही क्रैक्स आ गए तो आगे की लुक कहाँ से बढ़िया हो पाएगी। हमारी जो आज की वीडियो है वो फोकस करेगी कि आप बढ़िया बेस कैसे बना सकते हो, क्या-क्या गलतियां आप करते हो और आप उनको कैसे करेक्ट कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं अपनी आज की वीडियो और आपको बताते हैं tricks by which you can avoid cakey makeup. इससे पहले हम आपको बताएं आप cakey makeup को कैसे avoid कर सकते हो, पहले आपको कुछ बेसिक रीजंस बता दें cakey makeup आखिर हो क्यों जाता है। सबसे पहला रीजन, आप बहुत ओवर क्वांटिटी में फाउंडेशन लगा रहे हो। Excess of everything is bad, एक पतली सी लेयर लगानी चाहिए हमेशा। दूसरा, ब्लेंडिंग सबसे जरूरी होता है सही ब्लेंडिंग करना। आपके महंगे से महंगे प्रोडक्ट्स हो ले, बेस्ट से बेस्ट प्रोडक्ट हो ले, अगर वो ढंग से ब्लेंड नहीं किए गए ना तो वो ग्लो आ ही नहीं सकता। तीसरा, ड्राई पैचेस होते हैं, सबकी स्किन में होता है, चाहे स्किन ऑयली ही क्यों ना हो, आप उन पे फाउंडेशन लगा देते हो और वो क्रैक्स आना शुरू हो जाता है विद इन फ्यू मिनट्स। अगर आपकी जो ड्राई पैचेस है वो हाइड्रेटेड नहीं है तो आपके फेस पे क्रैक्स आएंगे ही आएंगे, चाहे कोई भी फाउंडेशन हो। इसके अलावा जो आपका जो फेस होता है वो regularly dead skin cell shed करता है, तो जब वो शेड होते हैं और आप उसके ऊपर फाउंडेशन लगा लेते हो तो आपकी एक रफ स्किन टेक्सचर के ऊपर फाउंडेशन कभी बढ़िया ढंग से ब्लेंड हो ही नहीं सकता। उसका सोल्यूशन सिर्फ इतना है, एक ढंग का स्किन केयर रूटीन फॉलो करो और दूसरा अपनी स्किन को प्रॉपरली मॉइस्चराइज और एक्सफोलिएट करो। अगर आपकी स्किन एक्सफोलिएट होती रहेगी ना रेगुलरली तो डेड स्किन सेल्स फेस पे आएंगे नहीं और दूसरा फाउंडेशन स्मूथली ब्लेंड हो पाएगा। आगे बढ़ते हैं अपनी वीडियो के साथ और आपको बताते हैं आप cakey makeup को कैसे avoid कर सकते हैं। Point number one, use a makeup setting spray. आप जब फाउंडेशन लगाते हो ना या जब आप makeup करते हो तो बहुत से स्टेप्स होते हैं। आप सबसे पहले प्राइमर लगा रहे हो, फाउंडेशन लगा रहे हो, कॉन्टोर कर रहे हो, कंसील कर रहे हो, तो होता क्या है बहुत सी लेयर्स लग जाती हैं। उससे ये होता है आपका फेस ना पेंटेड सा लगता है, जैसे कि लगता है कि आपने बहुत कुछ लगा रखा है और वो लुक कभी किसी को नहीं अच्छी लगती। हमेशा एक नेचुरल लुक अच्छी लगती है।
एक जो सीक्रेट होता है ना, जैसे एक बढ़िया makeup का, वो एक सेटिंग स्प्रे होता है। जब आप makeup कर चुके हो ना, एक से एक बढ़िया सेटिंग स्प्रे लो और उसको 15 सेंटीमीटर दूर से अपने फेस पे स्प्रे करो। उसके आपको टोटल दो बेनिफिट्स मिलेंगे। पहले तो वो आपको कंपेरेटिवली नेचुरल लुक देने का काम करेगा, जितना भी एक्सेस रेजिड्यू होगा ना वो प्रॉपरली अब्जॉर्ब कर लेगा और आपको एक स्मूथ और फ्लॉलेस फिनिश देगा। ये जो सेटिंग स्प्रे है ना, बहुत लोग इग्नोर कर देते हैं, बट ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है अगर आप अपने makeup का स्टे बढ़ाना चाहते हो या अपने makeup को Cakey होने से रोकना चाहते हो। Point number two, blend the foundation well. बहुत से लोग होते हैं बढ़िया फाउंडेशंस तो ले लेते हैं बट ब्लेंडर नहीं खरीदते। ब्यूटी ब्लेंडर बोल लो, makeup स्पॉन्ज बोल लो, बट वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। आप हाथ से जितनी मर्जी ब्लेंडिंग कर लो वो लुक नहीं आ सकती जो एक ब्यूटी ब्लेंडर से आती है। अब इतना तो आप भी जानते हो हर चीज़ का एक पर्पस होता है, तो ब्यूटी ब्लेंडर बनाया ही इसलिए गया ताकि जो आपकी ब्लेंडिंग गेम है ना वो बढ़िया हो पाए। आपका फाउंडेशन जितना महंगा हो ले, जितना बढ़िया हो ले, आपकी स्किन टोन का हो ले, अगर वो सही से ब्लेंड नहीं किया गया ना तो makeup Cakey होगा ही होगा। तो आपको करना क्या है, एक बढ़िया वाला ब्यूटी ब्लेंडर लेना है। आप कोई भी नॉर्मल ब्रांड ब्रांड का ले सकते हो, अफोर्डेबल ले सकते हो। उसको हल्का सा डैम्प करना है, हल्का सा वेट करना है एंड then आप अपनी ब्लेंडिंग करनी है। उससे होगा क्या, जो आपके फेस पे जो ड्राई पैचेज है ना वहाँ फाउंडेशन कलेक्ट नहीं होगा और इवन ब्लेंडिंग होगी, जिससे एक स्मूथ फिनिश आएगी, नेचुरल फिनिश आएगी और आपका makeup लंबे समय तक Cakey नहीं होगा। Point number three, hydrate the under eye area. ऐसे बहुत लोग होते हैं जिनका ये कहना होता है कि हम प्रॉपर स्किन केयर फॉलो करते हैं, स्किन को प्रॉपर प्रिपेयर करते हैं makeup से पहले, बट फिर भी अंडर आई वाला जो एरिया होता है ना वो थोड़ा Cakey हो जाता है। उसका रीजन सिर्फ यही है, लैक ऑफ हाइड्रेशन। तो जब भी आप अपनी स्किन प्रिपेयर करो ना, आपने अंडर आई एरिया पे एक्स्ट्रा ध्यान देना है, यहाँ पे एक्स्ट्रा हाइड्रेशन देना है। Because आप जैसे देख रहे हो ये जो एरिया होता है हमारा कंपेरेटिवली थिन होता है और इस पर क्रैक्स बहुत ईजिली आते हैं। तो आप एक हाइड्रेटिंग अंडर आई क्रीम ले सकते हो या आई प्राइमर्स भी आते हैं, आप वो लगाओ, फिर अपना makeup करो, आपके अंडर आई एरिया में कभी कोई क्रैक्स नहीं आएंगे और अंडर आई एरिया में makeup Cakey नहीं होगा। Point number four, dab off the excess. इसका ये मतलब होता है, जैसे मैंने शुरू में भी बताया, एक्सेस फाउंडेशन लगाने से makeup Cakey हो जाता है। अब उसको आप कैसे avoid कर सकते हो? सपोज आप जल्दबाजी में हो, अब पूरा makeup हटा पाना तो पॉसिबल हो नहीं पाता, तो उसका तरीका है जब फाउंडेशन ज़्यादा लग गया ना, टेंशन बिल्कुल नहीं लेनी, आपने एक ब्यूटी ब्लेंडर लेना, उसको हल्का सा डैम्प करना है, हल्का सा वेट करना है, जहां जहां आपका एक्स्ट्रा फाउंडेशन लगाए ना वहां पे आप उसको ढंग से ब्लेंड करो। जब आप ब्लेंड करोगे ना और हल्का सा उसमें वाटर होगा तो वो आपकी स्किन इवन कर देगा और ब्लेंडिंग गेम आपकी बराबर हो जाएगी और एक्स्ट्रा फाउंडेशन हट जाएगा और आपका makeup बिल्कुल भी Cakey नहीं होगा। Point number five, use a face oil. अब ये वाली जो ट्रिक है ना, ये मोस्टली फॉर ड्राई स्किन है, ऑयली स्किन वाले इसको avoid कर सकते हैं, उनके लिए हम आपको और बताएंगे क्या फॉलो कर सकते हो। जब ड्राई स्किन होती है ना, दिक्कत क्या आती है, आपके जो ड्राई पैचेस होते हैं ना, फाउंडेशन स्मूथली ब्लेंड नहीं हो पाता। तो आपने करना क्या, अपना नॉर्मल सीटीएम तो फॉलो करो, उसके बाद एक स्टेप और ऐड कर लो अपने रूटीन में, वो है एक फेस ऑयल। अब उसको लगाना कैसे, पहले आप अपने बैक ऑफ द हैंड में लो, एक ब्यूटी ब्लेंडर लो, उस पर लगाओ एंड then dab dab करके पूरे फेस पे लगा लो। जब आप ब्यूटी ब्लेंडर से लगाते हो ना, वो ओवर भी नहीं जाता और लिटिल क्वांटिटी में जाता है, तो बेसिकली आपका चिपचिपापन भी नहीं आता और स्मूथ ब्लेंडिंग होती है आपके फाउंडेशन की, कंसीलर की, हर makeup के प्रोडक्ट की। तो आपने ये ध्यान रखना है, जो फेस ऑयल हो उसकी ओवर क्वांटिटी नहीं लेनी और हमेशा ब्लेंड करना है एक ब्यूटी ब्लेंडर के साथ। और ये स्टेप आपने फॉलो करना है आफ्टर your CTM.
ये आपका एडेड मॉइस्चर वाला स्टेप हो गया। और जैसे कि मैंने बताया, ये step specially for dry skin है, इससे ड्राई स्किन वालों का makeup बिल्कुल भी cakey नहीं होगा। Point number six, use a setting powder for oily skin. जो स्टेप फेस ऑयल करता है ना एक ड्राई स्किन के लिए, वही स्टेप एक सेटिंग पाउडर करता है ऑयली स्किन के लिए। आपकी अगर ऑयली स्किन है, आपने फेस ऑयल वाला स्टेप फॉलो नहीं करना, आपने सेटिंग पाउडर वाला करना है। कैसे वो आपको बताते हैं। आपने अपना नॉर्मल सीटीएम कर लिया, सेटिंग पाउडर आप बहुत अच्छे से जानते हो, आप लास्ट में यूज करते हो, बट ये वाला जो हैक है बहुत यूजफुल होने वाला है ऑयली स्किन के लिए। आपने जब सीटीएम कर लिया है ना, तो आपको लग रहा होगा आपका फेस थोड़ा सा ऑयली हो रहा है makeup से पहले ही, तो आप सोचो इतनी लेयरिंग के बाद तो और ऑयली हो जाएगा। तो आपने करना क्या है, अगेन आपने एक लेना है ट्रांसलूसेंट पाउडर जो बिल्कुल व्हाइट कलर का होता है, एक पाउडर ब्रश लो और पूरे फेस पे एक स्वर्ल कर लो, थोड़ा सा घुमा लो। स्पेशली आपने फोकस करना अपने टी जोन पे, because ये एरिया सबसे ज्यादा ऑयल प्रोड्यूस करता है। एंड then आपने नॉर्मली अपना makeup शुरू करना है। इससे आपको टोटल दो बेनिफिट मिलने वाले हैं। एक तो आपका फेस बिल्कुल स्मूथ और इवन हो जाएगा, और दूसरा आपके फेस पे कोई ऑयल या रेजिड्यू नहीं आएगा, आपके makeup में भी कोई क्रैक्स नहीं आएंगे, makeup का स्टे भी बढ़ जाएगा। और जो हमारी मेन दिक्कत है आज की कि फाउंडेशन cakey हो जाता है, makeup cakey हो जाता है, वो भी नहीं होगा। Point number seven, follow a skin care routine. अब ये वाला जो स्टेप है ना, ये प्री makeup है, ये कहते हैं ना पहले की तैयारी है हमारी। अगर आपके फेस में डेड स्किन होंगे, पोर्स आपके ओपन होंगे, पोर्स क्लॉग्ड होंगे, तो जितना मर्जी makeup हो वो ग्लो नहीं आ सकता। ये मैंने वीडियो की शुरुआत में भी बोला था। अब आप वो क्या कर सकते हो, सबसे पहले तो आपको दिन में दो बार फेस वॉश करना ही करना है, आपके पोर्स काफी हद तक क्लीन रहेंगे। और वीकली रूटीन भी फॉलो करना है, रेगुलरली एक्सफोलिएट करना है, एक क्ले मास्क लगाना है। इससे होगा क्या, एक्सफोलिएशन बहुत जरूरी होता है, आपके डेड स्किन हट जाते हैं और जो क्ले मास्क होता है वो आपके पोर्स को श्रिंक कर देता है। अगर आप ये वाले स्टेप फॉलो करोगे ना तो आपकी स्किन वैसे ही नेचुरली अच्छी रहेगी, और जो एक स्किन अच्छी होती है ना उस पर ग्लो भी makeup का ज्यादा निकल के आता है। अगर आपको लगता है हमें स्क्रब वगैरह सूट नहीं करते तो आजकल केमिकल एक्सफोलिएशन भी आता है, जैसे A H A, B H A exfoliation, आप वो कर सकते हो, उसमें कोई माइक्रो बीड्स नहीं होती, but only under expert supervision करें अगर आपको नॉलेज नहीं है। आप बेसिक स्किन केयर अगर फॉलो करते हो ना तो आपका फेस बहुत स्मूथ रहेगा। एक चीज का और ध्यान रखना है, आपको सोने से पहले एक फेस सीरम जरूर लगाना है, प्रेफरेबली विद हाइलुरोनिक एसिड। उसका बेनिफिट ये होता है आपकी स्किन में जो होता है ना वो वाटर की कमी नहीं होती, और जो ड्राई पैचेस वाली हमारी दिक्कत है वो आपको आएगी ही नहीं, और आपका makeup बिल्कुल cakey नहीं होगा। And finally point number eight, pick the foundation as per your skin type. ये एक बहुत बड़ी गलती करते हैं लोग, अपनी स्किन टाइप जानते नहीं है, बस गए फाउंडेशन ले लिया अपनी स्किन टोन का। स्किन टोन तो सबसे जरूरी होता ही है, स्किन टाइप भी बहुत जरूरी होता है। आपकी अगर ड्राई स्किन, आपको एक हाइड्रेटिंग फाउंडेशन की जरूरत होती है, एक ड्यूई फाउंडेशन की जरूरत होती है, एंड अगर आपकी स्किन ऑयली होती है तो आपको एक मैट फाउंडेशन की जरूरत होती है। आपका स्किन टाइप अगर नॉर्मल है तो आपने ये ध्यान रखना अपनी स्किन को प्रिपेयर कैसे करा है। अगर आप फेस पे फेस ऑयल लगा रहे हो तो आपका फेस थोड़ा ऑयली हो जाता है, तो आपको एक मैट फाउंडेशन चाहिए। अगर आप एक ऑयल फ्री प्राइमर लगा रहे हो तो आप थोड़ा सा हाइड्रेटिंग फाउंडेशन या ड्यूई फाउंडेशन ले सकते हो।
बेसिकली जो एक मेन रीजन होता है ना कि फाउंडेशन Cakey हो जाता है, वो यही होता है, बिकॉज लोग ध्यान ही नहीं रखते और फाउंडेशन अपनी स्किन टाइप का नहीं लेते। और एक जब आप स्किन प्रिपेयर करो ना, आपने खास ध्यान देना इस एरिया का, आपने प्रॉपर अप्लाई करना है प्राइमर यहाँ पर, बिकॉज यहाँ पे सबसे ज्यादा दिक्कत आती है लोगों की, फाउंडेशन Cakey हो जाता है। तो जब भी आप अपनी स्किन प्रिपेयर करो ना, जो एरियाज जैसे कनेक्टिंग एरियाज होते हैं वहां पे आपने ढंग से मॉइस्चराइज और प्राइम करना है और फाउंडेशन लेना है हमेशा अपनी स्किन टाइप के अकॉर्डिंग, आपका makeup बिल्कुल भी Cakey नहीं होगा। तो ये थी कुछ ऐसी गलतियां जो आप करेक्ट कर सकते हैं और अपने makeup को Cakey होने से रोक सकते हैं। आप कौन सी वाली गलती सबसे ज्यादा कर रहे थे या कौन सी वाली मिस्टेक आपने करेक्ट की हमारी वीडियो देखने के बाद, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आप ये वीडियो अपने उन फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें जिनका makeup आपको लगता है हमेशा Cakey हुआ रहता है, क्या पता इनमें से एक गलती वो कर रहे हों। वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो लाइक और शेयर जरूर करें। कोई भी makeup का प्रोडक्ट अगर आप खरीदने का प्लान करें, हम ऑल India डिलीवरी करते हैं, हमारे पास ऑल लीडिंग ब्रांड्स भी अवेलेबल हैं। आप कहीं भी रहते हो, कोई भी गांव में रहते हो, डिलीवरी करना हमारा काम है, आपके डोर स्टेप पे प्रोडक्ट डिलीवर होगा। आपसे मिलेंगे बहुत जल्दी अगली वीडियो में। Until next time, this is your host Rohit Sachdeva, good bye.